हेलो दोस्तों, welcome to DSD cars. और आज के वीडियो में बात करेंगे Nissan Magnite के interior Modification के बारे में। लेकिन उससे पहले मैं आपको Nissan Magnite की जो ऑन रोड प्रेजेंस है वो एक बार दिखाना चाहता हूं कि जब आप अपनी गाड़ी को लेकर रोड पे निकलेंगे तो पीछे चलने वाले आदमी को आपकी जो गाड़ी है वो रोड पे कैसी दिखती है। तो ये देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Nissan Magnite on road कैसी लगने वाली है दोस्तों। तो बहुत ही अच्छी लुक है, बहुत ही अच्छी रोड पे लगती है गाड़ी। अब बात करते हैं गाड़ी के interior Modification के बारे में। तो ये पैक इसमें लगा हुआ है जिसमें कि आपको दरवाजे पे कंट्रोल्स के आसपास में जो एप्लिक है रेड कलर टाइप में वो लगाई गई है। रेड एंड ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन के साथ में सीट कवर्स ऐड ऑन किए गए हैं। काफ़ी अच्छी क्वालिटी की जो सीट कवर्स है वो आपको मिल जाते हैं इसमें। डैशबोर्ड के ऊपर आप देख सकते हैं कि प्लास्टिक टाइप में कुछ मटेरियल यूज़ किया गया है और जिससे कि जो डैशबोर्ड की लुक है वो काफ़ी चेंज हो गई है। ये आप देख सकते हैं। ये है फ्रंट कैबिन की लुक। बाहर से खड़े होके कुछ इस तरह की जो लुक है वो आपको मिल जाएगी। डैशबोर्ड के ऊपर अब आपको डुअल टोन मिल गई है रेड स्टोन के साथ में। रेड एंड ब्लैक कलर का जो कॉम्बिनेशन है वो आप यहाँ देख सकते हैं। वैसे टॉप वेरिएंट में बिल्कुल ब्लैक डैशबोर्ड आता है, लेकिन लोअर मॉडल्स में ब्लैक और बेज कलर का कॉम्बिनेशन आता है। स्टीयरिंग कवर की बात करें तो बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का स्टीयरिंग कवर आपको यहाँ मिल जाता है और सेंटर कंसोल के ऊपर भी आपको वही फिनिश मिलती है जो कि चारों दरवाजों पे आपको मिलने वाली है। ये सेंटर आर्मरेस्ट के ऊपर भी आपको कवर मिलता है इस पैक के साथ में ही। और इस पैक की जो कीमत है वो है लगभग बयालीस हज़ार रुपये। मुझे थोड़ी महंगी ये ज़रूर लगी है, लेकिन हो सकता है कि किस टाइप का मटेरियल यूज़ किया गया है या जब आप डिस्कस करेंगे तो ये हो सकता है कि कुछ कम वगैरह ये कर दे। बात करते हैं रियर कैबिन की, तो रियर दरवाजों के कंट्रोल्स पे भी आपको यही रेड कलर की एप्लिक मिलती है और पीछे सीट कवर्स वही ब्लैक एंड रेड के कॉम्बिनेशन के साथ में आपको मिलेंगे। बहुत ही अच्छी लुक इसकी बन जाती है। रेड एंड ब्लैक का जो कॉम्बिनेशन है वो आपको मिल जाता है। एक बार अंदर बैठ के देखते हैं कि क्या कुछ जो लुक है गाड़ी की वो नज़र आती है पीछे वाली सीट पे बैठने के बाद डैशबोर्ड की। तो ये देख सकते हैं लुक आप लोगों के सामने है। रेड एंड ब्लैक का जो कॉम्बिनेशन है पूरी गाड़ी में आपको मिल जाता है। मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी, लेकिन सबका अपना अपना टेस्ट होता है, किसको कौन सा कलर पसंद आता है, किसको कौन सा आता है, तो वो आप देख सकते हैं। अगर आपके अकॉर्डिंग ये ठीक है तो आप भी ये पैक ले सकते हैं, लगवा सकते हैं और डिस्कस कर सकते हैं कि जो प्राइसेस हैं फोर्टी टू थाउजेंड के आसपास, वो हो सकता है कि कम भी आप लोगों के लिए लग सकते हैं या हो सकता है कि वो फिक्स हो। तो मैंने आपको ये दिखा दिया। ये था आज का छोटा सा वीडियो और यही चीज़ आपको दिखानी थी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मुझे अपना सपोर्ट देते रहना। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you दोस्तों।